नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपका द GENIUS STUDY पे। दोस्तों आपके लिए इलेक्ट्रीशियन बुक का वीडियो लेकर आ रहा हूँ, जिसमें आज का ग्यारहवां चैप्टर है, जिसमें आज पढ़ेंगे हम लोग Alternater अर्थात प्रत्यावर्तक। यांत्रिक ऊर्जा को एसी प्रकार की विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाली मशीन Alternater या एसी जनित्र कहलाती है। यांत्रिक ऊर्जा को एसी प्रकार की विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाली मशीन Alternater या एसी जनित्र कहलाती है। यह फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करती है। यह फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। जब किसी चालक एवं चुंबकीय क्षेत्र के बीच सापेक्ष गति के कारण चुंबकीय फ्लक्स रेखाओं का छेदन होता है तो उस चालक में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। जब किसी चालक एवं चुंबकीय क्षेत्र के बीच सापेक्ष गति के कारण चुंबकीय बल रेखाओं का छेदन होता है तो उस चालक में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। यह तुल्यांकित गति पर चलती है, जिसे एन एस बराबर एक सौ बीस एफ बाई पी से निरूपित किया जाता है। यह तुल्यांकित गति पर चलती है, जिसे एन एस बराबर एक सौ बीस एफ बाई पी से निरूपित किया जाता है, जहां एफ बराबर आपूर्ति, पी बराबर ध्रुवों की संख्या। इसकी संरचना लगभग दिष्ट धारा जनित्र के समान होती है, लेकिन इसे प्रतिवर्ती धारा को प्राप्त करने के लिए दिक्परिवर्तक के स्थान पर स्लिप रिंगें लगी रहती हैं। Alternater के भाग बॉडी। मशीन के बाह्य भाग को बॉडी फ्रेम या योक कहते हैं। मशीन के बाह्य भाग की बॉडी फ्रेम या योक कहते हैं। यह कास्ट आयरन अथवा कास्ट स्टील से बनाई जाती है। यह कास्ट आयरन अथवा कास्ट स्टील से बनाई जाती है। इसका कार्य मशीन के सभी भागों को सुरक्षित रखने के साथ साथ चुंबकीय बल रेखाओं के लिए पथ प्रदान करना होता है। इसके कार्य मशीन के सभी भागों को सुरक्षा रखने के साथ साथ चुंबकीय बल रेखाओं के पथ प्रदान करना होता है। स्टार्टर स्टार्टर इसे मुख्यतः आर्मेचर क्रूड होती है। इसमें मुख्यतः आर्मेचर क्रूड होती है। ईडी करंट लॉस तथा हिस्टेरिसिस लॉस कम करने के लिए आर्मेचर कॉइल को सिलिकॉन स्टील की वार्निश लेपित पत्तियों को जोड़कर बनाया जाता है। ईडी करंट लॉस तथा हिस्टेरिसिस लॉस कम करने के लिए आर्मेचर कॉइल को सिलिकॉन स्टील के वार्निश लेपित पत्तियों को जोड़कर बनाया जाता है। इसमें खुले स्लॉट्स प्रयोग किए जाते हैं ताकि कॉइल खराब होने या जलने के बाद आसानी से परिवर्तित किया जा सके। इसमें खुले स्लॉट्स प्रयोग किए जाते हैं ताकि कॉइल खराब होने या जलने के बाद आसानी से परिवर्तित किया जा सके। इन स्लॉट्स में थ्री फ़ेज़ वाइंडिंग संयोजन की जाती है, जिसे आर्मेचर वाइंडिंग कहते हैं। इन स्लॉट्स में थ्री फ़ेज़ वाइंडिंग संयोजन की जाती है, जिसे आर्मेचर वाइंडिंग कहते हैं। यह स्टार में जुड़ा होता है वह न्यूट्रल को ज़मीन से जोड़ा जाता है। यह स्टार में जुड़ा होता है व न्यूट्रल को ज़मीन से जोड़ा जाता है। ग्राउंड दोष से बचने हेतु न्यूट्रल ग्राउंड की जाती है। ग्राउंड दोष से बचने के लिए न्यूट्रल ग्राउंडिंग की जाती है। रोट, यह Alternater का चुंबकीय क्षेत्र स्थापित करने वाला भाग है। यह Alternater का चुंबकीय क्षेत्र स्थापित करने वाला भाग है। इस पर फ़ील्ड वाइंडिंग की जाती है, जिसे डीसी जनित शंट या कंपाउंड के डीसी सप्लाई से उत्तेजित किया जाता है। इस पर फ़ील्ड वाइंडिंग की जाती है, जिसे डीसी जनित शॉर्ट या कंपाउंड के डीसी सप्लाई से उत्तेजित किया जाता है। समानतः Alternater का यही भाग घूमने वाला होता है। समानतः Alternater का यही भाग घूमने भाग हो, घूमने वाला भाग होता है। Alternater के घूर्णक में दो स्लिपरिंग होता है, क्योंकि रोटर को डीसी एक्साइटेशन प्रदान किया जाता है। Alternater के घूर्णक में दो स्लिपरिंग होता है, क्योंकि रोटर को डीसी एक्साइटेशन प्रदान किया जाता है। यह मुख्यतः दो प्रकार का होता है। उभरे हुए ध्रुव प्रारूपी रोटर, उभरे हुए ध्रुव प्रारूपी रोटर। यह रोटर निम्न या मध्यम गति वाले अल्टरनेटर्स में प्रयोग होता है। यह रोटर निम्न या मध्यम गति वाले Alternater में प्रयोग होता है। यह व्यास में बड़े और अक्षीय लंबाई में छोटे होते हैं। यह व्यास में बड़े और अक्षीय लंबाई में छोटे होते हैं। इसमें छः से चालीस तक पोल्स होते हैं। इसमें छः से चालीस तक पोल्स होते हैं। इसके ध्रुव नाल ध्रुव पिच का दो बटे तीन भाग ढक लेते हैं। इसके ध्रुव नाल ध्रुव पिच का दो बटे तीन भाग ढक लेते हैं। इसके ध्रुव पटलित होते हैं, जिससे भंवर धारा हानि कम होती है। इसके ध्रुव पटलित होते हैं, जिससे भंवर धारा हानि कम होती है। इसका प्रयोग diesel prime mover hydro alternators में किया जाता है। इसका प्रयोग diesel prime mover hydro alternators में किया जाता है। यह गति करने समय अधिक शोर पैदा करता है। यह गति करते समय अधिक शोर पैदा करता है। यह 125 से 400 आरपीएम तक प्रयोग होता है। यह 125 से 400 आरपीएम तक प्रयोग होता है। बेलनाकार पोल रोटर। यह उच्च घूर्णन गति वाले Alternater में प्रयोग होता है। यह उच्च घूर्णन गति वाले Alternater में प्रयोग होता है। यह व्यास में छोटे और अक्षीय लंबाई में बड़े होते हैं। यह व्यास में छोटे और अक्षीय लंबाई में बड़े होते हैं। इसका प्रयोग स्टीम टरबाइन अल्टरनेटर्स तथा टर्बो अल्टरनेटर्स में किया जाता है। इसका प्रयोग स्टीम टरबाइन अल्टरनेटर्स तथा टर्बो अल्टरनेटर्स में किया जाता है। यह गति करते समय साइलेंट पोल रोटर की अपेक्षा कम शोर पैदा करती है। यह गति करते समय साइलेंट पोल रोटर की अपेक्षा कम शोर पैदा करती है। यह 1500 से 3000 आरपीएम तक प्रयोग होता है। यह 1500 से 3000 आरपीएम तक प्रयोग होता है।
उत्तेजक। Alternater के रोटर शाफ्ट पर ही 120 वोल्ट से 250 वोल्ट तक का डीसी शंट जनरेटर या कंपाउंड जनरेटर उत्पन्न करता है और दो स्लिप रिंग के द्वारा Alternater की फ़ील्ड वाइंडिंग उत्तेजित होती है। उत्तेजक। Alternater के रोटर शाफ्ट पर ही 120 वोल्ट से 250 वोल्ट तक का डीसी शंट जनरेटर या कंपाउंड जनरेटर उत्पन्न करता है और दो स्लिप रिंग के द्वारा Alternater की फ़ील्ड वाइंडिंग उत्तेजित होती है। Alternater द्वारा प्रेरित विद्युत वाहक बल की आवृत्ति। किसी Alternater में प्रेरित होने वाले विद्युत वाहक बल की आवृत्ति फ़ील्ड पोल की संख्या तथा रोटर की घूर्णन गति के अनुक्रमानुपाती होती है। किसी Alternater में प्रेरित होने वाले विद्युत वाहक बल की आवृत्ति फ़ील्ड पोल की संख्या तथा रोटर की घूर्णन गति के अनुक्रमानुपाती होती है। एफ़ बराबर पी एन बटे एक सौ बीस। Alternater का वर्गीकरण घूमने वाले भाग के आधार पर रोटेटिंग आर्मेचर Alternater, इसमें फ़ील्ड वाइंडिंग स्थिर रहती है तथा आर्मेचर घूमता है। इसमें फ़ील्ड वाइंडिंग स्थिर रहता है तथा आर्मेचर घूमता है। आर्मेचर वाइंडिंग में पैदा विद्युत वाहक बल स्लिप रिंग की सहायता से बाह्य परिपथ को दिया जाता है। आर्मेचर वाइंडिंग में पैदा विद्युत वाहक बल स्लिप रिंग की सहायता से बाह्य परिपथ को दिया जाता है। इसका उपयोग कम शक्ति वाले Alternater के रूप में किया जाता है। इसका उपयोग कम शक्ति वाले Alternater के रूप में किया जाता है। रोटेटिंग फ़ील्ड Alternater, इसमें चुंबकीय क्षेत्र स्थिर आर्मेचर के मध्य घूमता है। इसमें चुंबकीय क्षेत्र स्थिर आर्मेचर के मध्य घूमता है। रोटर वाइंडिंग्स के द्वारा चुंबकीय क्षेत्र स्थापित करने के लिए केवल दो स्लिप रिंग के द्वारा डीसी की आवश्यकता होती है। रोटर वाइंडिंग के द्वारा चुंबकीय क्षेत्र स्थापित करने के लिए केवल दो स्लिप रिंग के द्वारा डीसी की आवश्यकता होती है। रोटेटिंग फ़ील्ड प्रयोग करने के लाभ, इसके लिए केवल दो स्लिप रिंग की आवश्यकता होती है। इसके लिए केवल दो स्लिप रिंग की आवश्यकता होती है। स्टेटर में अधिक चालक स्थापित किए जा सकते हैं तथा आर्मेचर वाइंडिंग टूटने पर खतरा नहीं होता है। स्टेटर में अधिक चालक स्थापित किए जा सकते हैं तथा आर्मेचर वाइंडिंग टूटने पर खतरा नहीं होता है। आर्मेचर पर वाइंडिंग युक्त नहीं होने के कारण स्पार्किंग नहीं होती है और मशीन की दक्षता बढ़ जाती है। आर्मेचर पर वाइंडिंग युक्त नहीं होने के कारण स्पार्किंग नहीं होती है और मशीन की दक्षता बढ़ जाती है। रोटर हल्का होने के कारण इसको अधिक गति से घुमाया जा सकते हैं। रोटर हल्का होने के कारण उसको अधिक गति से घुमा सकते हैं। फ़ेज़ की संख्या के आधार पर सिंगल फ़ेज़ Alternater, ये Alternater आकार में छोटे होते हैं। इसमें एक तार फ़ेज़ के रूप में होता है तथा एक तार न्यूट्रल के रूप में होता है। इसमें एक तार फ़ेज़ के रूप में होता है और एक तार न्यूट्रल के रूप में होता है। यह Alternater 650 वोल्ट तक कार्य करता है। 650 वोल्ट तक कार्य करता है। पॉलीफेज Alternater, इसमें थ्री फ़ेज़ की वाइंडिंग एक दूसरे से 120 डिग्री पर स्थापित की जाती है। इसमें थ्री फ़ेज़ की वाइंडिंग एक दूसरे से 120 डिग्री पर स्थापित की जाती है। तीनों वाइंडिंग के एक सिरे को जोड़कर स्टार या डेल्टा फॉर्म बना सकते हैं। तीनों वाइंडिंग के एक सिरे को जोड़कर स्टार या डेल्टा फॉर्म बना सकते हैं। यह उच्च वोल्टता वाली धारा जनित होती है। यह उच्च वोल्टता वाली धारा जनित होती है। इसके द्वारा अधिक शक्ति जनित किया जा सकता है। इसके द्वारा अधिक शक्ति जनित किया जा सकता है। पिच गुणक या कुंडली विस्तार गुणक। किसी शॉर्ट पिच कॉइल में उत्पन्न विद्युत वाहक बल एवं फुल पिच कॉइल में उत्पन्न विद्युत वाहक विद्युत वाहक के अनुपात वर्ग पिच गुणांक कहा जाता है। के डी बराबर डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग उत्पन्न विद्युत वाहक बल बाई कंसंट्रेटेड वाइंडिंग में उत्पन्न विद्युत वाहक बल। वाइंडिंग फैक्टर पिच गुणक एवं डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर के गुणनफल को वाइंडिंग फैक्टर कहते हैं। पिच गुणक एवं डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर के गुणनफल को वाइंडिंग फैक्टर कहते हैं। के डब्ल्यू बराबर के पी गुने के डी, जहाँ अल्फा एक कॉइल के दो पार्श्वों के बीच के फ़ेज़ अंतर। इसका कोई मात्रक नहीं होता है, इसका अधिकतम मान एक होता है। डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर वह गुणक जिससे उत्पन्न विद्युत वाहक बल को गुणा करके सही विद्युत वाहक बल ज्ञात किया जा सकता है, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर कहलाता है। वह गुणक जिसे उत्पन्न विद्युत वाहक बल को गुणा करके सही विद्युत वाहक बल ज्ञात किया जा सकता है, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर कहलाता है। के डी बराबर sine N beta by two by N sine beta by two, जहाँ एन प्रति फ़ेज़ प्रति पोल खांचों की संख्या तथा बीटा बराबर 180 डिग्री बटे प्रति पोल खांचों की संख्या, इसका मान सदैव इकाई से कम होता है। Alternater का विद्युत वाहक बल समीकरण ई आर एम एस बराबर दो दशमलव दो दो phi into F Z K P into K D volts. किसी Alternater के ई एम एफ़ बढ़ाने के लिए फ़ील्ड को रेगुलेट करके फ्लक्स बढ़ाते हैं। किसी Alternater की ई एम एफ़ बढ़ाने के लिए फ़ील्ड को रेगुलेट करके फ्लक्स बढ़ाते हैं। वोल्टता नियम नियमन वोल्टता नियमन किसी Alternater के लिए उसकी घूर्णन गति तथा विद्युत धारा के परिमाण को नियत रखते हुए उसकी वोल्टता में घूर्णन पूर्ण लोड अवस्था से शून्य लोड तक होने वाले परिवर्तन वोल्टता नियमन कहलाती है। किसी Alternater के लिए उसकी घूर्णन गति तथा विद्युत धारा के परिमाण को नियत रखते हुए उसकी वोल्टता में पूर्ण लोड अवस्था से शून्य लोड तक होने वाले परिवर्तन वोल्टता नियमन कहलाता है। वोल्टता नियमन प्रतिशत V N L minus V F L by V F L गुने हंड्रेड, जहाँ वी एन एल शून्य लोड पर वोल्टता, वी एफ एल पूर्ण लोड पर वोल्टता। अल्टरनेटर्स की तुल्यकालीकरण। किसी चालू Alternater के साथ कोई दूसरा चालू Alternater समांतर में जोड़ने की क्रिया तुल्यकालीकरण कहलाती है। किसी चालू Alternater के साथ कोई दूसरा चालू Alternater समांतर में जोड़ने की क्रिया तुल्यकालीकरण कहलाती है। इस प्रावधान से निम्नलिखित लाभ होता है।
लोड के अनुसार अल्टरनेटरों को पैरेलल में चलाया जा सकता है। लोड के अनुसार अल्टरनेटरों को पैरेलल में चलाया जा सकता है। Alternater की मरम्मत व रख रखाव समय अनुसार किया जा सकता है। Alternater की मरम्मत व रख रखाव समय अनुसार किया जा सकता है। दोष होने पर दोषी Alternater को हटाकर नया जोड़ा जा सकता है। दोष होने पर दोषी Alternater को हटाकर नया जोड़ा जा सकता है। सिंक्रोनाइज्ड अल्टरनेटरों पर बाद में आने वाले लोड स्वयं ही बढ़ जाएगी। सिंक्रोनाइज्ड अल्टरनेटरों पर बाद में आने वाले लोड स्वयं ही बढ़ जाएगी। अल्टरनेटरों को सिंक्रोनाइज करने के लिए निम्नलिखित शर्तें पूरी होनी चाहिए। अल्टरनेटरों को सिंक्रोनाइज करने के लिए निम्नलिखित शर्तें पूरी होनी चाहिए। सिंक्रोनाइज करने वाले अल्टरनेटरों की सप्लाई फ्रीक्वेंसी बराबर होनी चाहिए। सिंक्रोनाइज करने वाले Alternater की सप्लाई फ्रीक्वेंसी बराबर होनी चाहिए। वोल्टेज बराबर होने चाहिए। फ़ेज़ क्रम बराबर होने चाहिए। इसमें अगर तीनों लैंप बुझ गए हो तो समझिए कि दोनों अल्टरनेटर्स तुल्यकालिक हो गए हैं। इनकमिंग मशीन के TP switch triple pole switch on कर दे। ब्राइट लैंप विधि, अगर तीनों लैंप युगल पूर्ण रूप से प्रकाशित हो गया हो तो अल्टरनेटर्स तुल्यकालिक हो गए। ब्राइट लैंप विधि, अगर तीनों लैंप युगल पूर्ण रूप से प्रकाशित हो गए तो अल्टरनेटर्स तुल्यकालिक हो गए। डार्क तथा ब्राइट लैंप विधि, इसमें दो लैंप अगर पूर्ण व समान प्रकाशित है तथा एक लैंप बुझा हुआ है तो यह अवस्था तुल्यकालिकता को दर्शाता है। डार्क लैंप विधि की अपेक्षा ब्राइट लैंप विधि तीक्ष्ण तथा एकदम सटीक तुल्यकलन प्रदान करता है। सिंक्रोस्कोप विधि सिंक्रोस्कोप विधि, इसमें तुल्य तुल्यकालिकरण सिंक्रोस्कोप नामक यंत्र से की जाती है। इसमें तुल्यकालिकरण सिंक्रोस्कोप नामक यंत्र से की जाती है। इसमें एक दो फ़ेज़ वाला मोटर प्रयुक्त होता है। इसमें एक टू फ़ेज़ वाला मोटर प्रयुक्त होता है। इसमें प्रत्येक Alternater की आर वाई सप्लाई या कोई दो सप्लाई को एक अतिरिक्त बस बार के द्वारा टू फ़ेज़ वाली मोटर के रोटर से जोड़ते हैं एवं मुख्य लाइन की बस बार को टू फ़ेज़ वाली मोटर के स्टेटर से जोड़ते हैं। इसमें प्रत्येक Alternater की आर वाई सप्लाई या दो सप्लाई को एक अतिरिक्त बस बार के द्वारा टू फ़ेज़ वाली मोटर के रोटर से जोड़ते हैं एवं मुख्य लाइन की बस बार को टू फ़ेज़ वाली मोटर के स्टेटर से जोड़ते हैं। इसमें तो तुल्यकालिकता की अवस्था में रोटर से जुड़ा संकेतक शून्य पर स्थिर हो जाता है। इसमें तुल्यकालिक की अवस्था में रोटर से जुड़ा संकेतक शून्य पर स्थिर हो जाता है। दो Alternater के तुल्यकालिकरण होने के बाद एक Alternater से दूसरे Alternater पर लोड शिफ्ट करने के लिए इनकमिंग मशीन के प्राइम मूवर की फ्यूल सप्लाई बढ़ाई जाती है। दो Alternater की तुल्यकालीकरण होने के बाद एक Alternater से दूसरे Alternater पर लोड शिफ्ट करने के लिए इनकमिंग मशीन के प्राइम मूवर की fuel supply sorry fuel supply बढ़ाई जाती है। जब Alternater का लोड हटा दिया जाता है तो टर्मिनल वोल्टेज बढ़ जाती है। जब Alternater का लोड हटा दिया जाता है तो टर्मिनल वोल्टेज बढ़ जाती है। जब दो Alternater समांतर क्रम में चल रहे हो तो यदि एक को डिस्कनेक्ट करना हो तो एक Alternater का लोड दूसरे Alternater पर तब्दील कर देना चाहिए। जब दो Alternater समांतर क्रम में चल रहा हो तो यदि एक को डिस्कनेक्ट करना हो तो एक Alternater का लोड दूसरे Alternater पर तब्दील कर देना चाहिए। जब दो समांतर में चल रहे Alternater में से एक का प्राइम मूवर डिस्कनेक्ट कर दिया जाए तो वह सिंक्रोसन सिंक्रोनस मोटर की तरह कार्य करेगा। जब दो समांतर में चल रहा Alternater में से एक का प्राइम मूवर डिस्कनेक्ट कर दिया जाए तो वह सिंक्रोस सिंक्रोनस मोटर की तरह कार्य करेगा। Alternater की क्षतियाँ, इसमें भी वही क्षति होती है जो डीसी जनरेटर में होती है। इसमें भी वही क्षति होती है जो डीसी जनरेटर में होती है। ताम्र क्षति, स्टेटर फ़ील्ड क्षति, I S square R S I S stator धारा, आर एस स्टेटर प्रतिरोध, रोटर फ़ील्ड क्षति, I R square R R R I R rotor धारा, I R R rotor प्रतिरोध, यांत्रिक क्षति। Alternater में घूमने वाले भाग के कारण वायु के घर्षण से, बियरिंग के घर्षण से, ब्रश के स्लिप रिंग पर घर्षण से होने वाली क्षति यांत्रिक क्षति कहलाती है। आर्मेचर हानि प्लस सीरीज़ फ़ील्ड हानि से प्रत्यावर्त में अस्थिर हानि का पता चलता है। प्रत्यावर्त की क्षमता निर्गत आउटपुट बटे निर्विष्ट इनपुट गुने सौ, निर्गत बटे निर्गत प्लस हानि गुने सौ। प्रत्यावर्त की दक्षता ज्ञात करने के लिए उनमें होने वाले हानियों को ज्ञात करना आवश्यक है। प्रत्यावर्तक की दक्षता ज्ञात करने के लिए उसमें होने वाले हानियों को ज्ञात करना आवश्यक है। Alternater में होने वाले हंटिंग को रोकने के लिए निम्न तीन विधियाँ हैं। भारी गति वाले पहिए का प्रयोग, भारी गति वाले पहियों का प्रयोग, इंजन नियंत्रकों पर कम रोक का प्रयोग करके, इंजन नियंत्रकों पर कम रोक का प्रयोग करके क्षेत्र के चारों ओर पिंजरा प्रारूपी कुंडलन की जाए, क्षेत्र के चारों ओर पिंजरा प्रारूपी कुंडलन किया जाए। तुल्यकाल बल घूर्ण, तुल्यकाल बल घूर्ण टीएस। जब भार कोण 90 होती है तब प्रत्यावर्तक अधिकतम शक्ति प्रदान करेगा। महत्वपूर्ण स्मरणीय तथ्य, जब कोई कुंडली चुंबकीय फ्लक्स का समकोण पर छेदन करते हैं तो उसमें पैदा होने वाला विद्युत वाहक बल अधिकतम होगा। जब कोई कुंडली चुंबकीय फ्लक्स का समकोण पर छेदन करते हैं तो उसमें पैदा होने वाला विद्युत वाहक बल अधिकतम होगा। Alternater की आउटपुट केवीए या एमवीए में व्यक्त की जाती है। Alternater की आउटपुट केवीए या एमवीए में व्यक्त की जाती है। Alternater के आउटपुट फ्रीक्वेंसी को नियत रखने के लिए प्राइम मूवर की घूर्णन गति को समायोजित करना होता है। Alternater के आउटपुट फ्रीक्वेंसी को नियत रखने के लिए प्राइम मूवर की घूर्णन गति को समायोजित करना पड़ता है। हंटिंग या फ़ेज़ स्विंग दोष के निवारण के लिए रोटर में डैम्पर वाइंडिंग प्रयोग होता है। हंटिंग या फ़ेज़ स्विंग दोष के निवारण के लिए रोटर में डैम्पर वाइंडिंग प्रयोग होता है। बड़े Alternater के शीतलन में वायु वाहिनियाँ एयर डक्ट्स का प्रयोग होता है। बड़े Alternater के शीतलन में वायु वाहिना वाहिनियाँ एयर डक्ट्स का प्रयोग होता है। घूर्णन Alternater आर्मेचर में स्लिप रिंग को एसी धारा प्राप्त की जाती है। घूर्णन Alternater आर्मेचर में स्लिप रिंग से एसी धारा प्राप्त की जाती है। थ्री फ़ेज़ Alternater का पूरे भारतवर्ष में सही फ़ेज़ क्रम आर वाई वी है। थ्री फ़ेज़ अल्टरनेटर्स का पूरे भारतवर्ष में सही फ़ेज़ क्रम आर वाई वी है। Three phase three phase alternators का फ़ेज़ क्रम सही नहीं होने पर फ़ेज़ आपस में शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। थ्री फ़ेज़ अल्टरनेटर्स का फ़ेज़ क्रम सही नहीं होने पर फ़ेज़ आपस में शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। Alternater का पावर फैक्टर आउटपुट में समायोजित लोड पर निर्भर करता है। Alternater का पावर फैक्टर आउटपुट में समायोजित लोड पर निर्भर करता है। Alternater में आर्मेचर प्रतिक्रिया का प्रभाव मूलतः टर्मिनल वोल्टेज पर होता है। Alternater में आर्मेचर प्रतिक्रिया का प्रभाव मूलतः टर्मिनल वोल्टेज पर होता है। जब Alternater आगे बढ़ते हुए पावर फैक्टर पर कार्य करता है तो उसको अत्यधिक उत्तेजित ओवर एक्साइटेड कहा जाता है। जब Alternater आगे बढ़ता है, आगे बढ़ते हुए पावर फैक्टर पर कार्य होता है तो उसको अत्यधिक उत्तेजित कहा जाता है। Alternater में स्लिप रिंग और ब्रश का प्रयोग बाहरी सर्किट को क्षेत्र वाइंडिंग से जोड़ने के लिए किया जाता है। Alternater में स्लिप रिंग और ब्रश का प्रयोग बाहरी सर्किट को क्षेत्र वाइंडिंग से जोड़ने के लिए किया जाता है। Alternater रियल पावर का स्रोत होता है। Alternater रियल पावर का स्रोत होता है। एक जनरेटर पर त्रिकला टर्मिनल दोष के दौरान स्थिर अवस्था दोष तुल्यकालिक प्रतिघात द्वारा सीमित किया जाता है। एक जनरेटर पर त्रिकला टर्मिनल दोष के दौरान स्थिर अवस्था दोष तुल्यकालिक प्रतिघात द्वारा सीमित किया जाता है। डीजल जनरेटर को ओवर स्पीड से सुरक्षित हेतु गवर्नर का प्रयोग करते हैं। डीजल जनरेटर को ओवर स्पीड से सुरक्षा हेतु गवर्नर का प्रयोग करते हैं। जनरेटर के इंस्टॉलेशन के दौरान यह सावधानीपूर्वक सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि जनरेटर के टर्मिनल और सभी नियंत्रण बेयरिंग सही है ताकि फ़ेज़ अनुक्रम का क्रम प्रणाली के साथ मेल खाता हो। जनरेटर के इंस्टॉलेशन के दौरान यह सावधानी पूर्वक सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि जनरेटर के टर्मिनल और सभी नियंत्रण बेयरिंग सही है, ताकि फ़ेज़ अनुक्रम का क्रम प्रणाली के साथ मेल खाता हो। किसी Alternater द्वारा उत्पन्न आउटपुट वोल्टेज का वेवफॉर्म सिनुसाइडल वेव होती है। किसी Alternater द्वारा उत्पन्न आउटपुट वोल्टेज का वेवफॉर्म सिनुसाइडल वेव होती है। धीमी गति पर चलने वाला Alternater जल चक्रीय जनित्र होता है। धीमी गति पर चलने वाला Alternater जल चक्रीय जनित्र होता है। इसका प्रयोग जल विद्युत संयंत्र में किया जाता है। इसका प्रयोग जल विद्युत संयंत्र में किया जाता है। शुद्ध धारिता भार पर Alternater में आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव मैग्नेटाइजिंग प्रभाव का होता है। शुद्ध धारिता भार पर Alternater में आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव मैग्नेटाइजिंग स्वभाव का होता है। किस प्रकार की धारा Alternater जनित करता है? एसी। किस प्रकार की धारा Alternater जनित करता है? एसी। किस सिद्धांत पर Alternater कार्य करता है? फैराडे के विद्युत चुंबकीय इंडक्शन नियम। किस सिद्धांत पर Alternater कार्य करता है? फैराडे के विद्युत चुंबकीय इंडक्शन नियम। किस प्रकार के करंट की आवश्यकता Alternater के रोटर की होती है? डीसी। किस प्रकार के करंट की आवश्यकता Alternater के रोटर की होती है? डीसी। Alternater जो बड़ा आकार को हो उसे फ्लक्स कैसा रखा जाता है? घूर्णन करने वाला। Alternater जो बड़ा आकार का हो उसमें फ्लक्स कैसा रखा जाता है? घूर्णन करने वाला। Alternater के रोटर में कितने स्लिप रिंग होते हैं? दो स्लिप रिंग। Alternater के रोटर में कितने स्लिप रिंग होते हैं? दो स्लिप रिंग। रोटर को डीसी सप्लाई देने वाला जनरेटर क्या कहलाता है? उत्तेजक। रोटर को डीसी सप्लाई देने वाला जनरेटर क्या कहलाता है? उत्तेजक। निम्नलिखित में से कौन एक Alternater के रोटर का प्रकार है? दोनों सेलिएंट पोल तथा बेलनाकार प्रकार। निम्नलिखित में से कौन सा Alternater के रोटर का प्रकार है? दोनों सेलिएंट पोल तथा बेलनाकार प्रकार। किस गति के प्राइम मूवर में प्रायः सेलिएंट पोल प्रकार के रोटर प्रयोग होता है? निम्न व मध्य गति। किस गति के प्राइम मूवर में प्रायः सेलिएंट पोल प्रकार की रोटर प्रयोग होता है? निम्न व मध्य गति। किस गति के प्राइम मूवर में प्रायः बेलनाकार प्रकार के रोटर प्रयोग होता है? उच्च गति। किस गति के प्राइम मूवर में प्रायः बेलनाकार प्रकार के रोटर प्रयोग होता है? उच्च गति। निम्नलिखित में से किस बात पर Alternater में जनित विद्युत वाहक बल की आवृत्ति निर्भर करती है? Alternater के ध्रुवों की संख्या पर, Alternater की गति पर। निम्नलिखित में से किस बात पर Alternater में गति जनित विद्युत वाहक बल की आवृत्ति निर्भर करती है? Alternater के ध्रुवों की संख्या पर, Alternater की गति पर।
सेलिएंट पोल टाइप रोटर व्यास में बड़े और अक्षीय लंबाई में छोटे होते हैं। सेलिएंट पोल टाइप रोटर व्यास में बड़े और अक्षीय लंबाई में छोटे होते हैं। कौन सा विद्युत वाहक बल पैदा होगा अगर कोई कुंडली चुंबकीय फ्लक्स का समकोण पर छेदन करे? अधिकतम होगा। कौन सा विद्युत वाहक बल पैदा होगा अगर कोई कुंडली चुंबकीय फ्लक्स का समकोण पर छेदन करेगा? अधिकतम होगा। कैसी घूर्णन गति पर कार्य करने योग्य वाष्प टरबाइन चलित अल्टरनेटर्स बनता है? उच्च। कैसी घूर्णन गति पर कार्य करने योग्य वाष्प टरबाइन चलित अल्टरनेटर्स बनता है? उच्च। निम्न में कौन Alternater की रेटिंग दर्शाता है? केवीए और एमवीए। निम्नलिखित में से कौन Alternater की रेटिंग दर्शाता है? केवीए और एमवीए। नेक्स्ट है, प्राइम मोवर की घूर्णन गति को समायोजित रखना पड़ता है ताकि Alternater का आउटपुट फ्रीक्वेंसी नियत रहे। प्राइम मोवर की घूर्णन गति को समायोजित रखना पड़ता है ताकि Alternater का आउटपुट फ्रीक्वेंसी नियत रहे। निम्न में कौन Alternater की मौलिक आवश्यकताएं हैं? चुंबकीय क्षेत्र, स्लिप रिंग तथा ब्रश आर्मेचर। निम्नलिखित में से कौन Alternater की मौलिक आवश्यकता है? चुंबकीय क्षेत्र, स्लिप रिंग तथा ब्रश आर्मेचर। सत्य कथन कौन सा है? आर्मेचर कॉइल स्टेटर में स्थापित की जाती है। आर्मेचर कॉइल स्टेटर में स्थापित की जाती है। क्यों एसी मशीन का स्टेटर कोर सिलिकॉन स्टील की लेमिनेटेड चादर की बनाई जाती है? लौह क्षति कम हो जाए। क्यों एसी मशीन की स्टेटर कोर सिलिकॉन स्टील की लेमिनेटेड चादर की बनाई जाती है? लौह क्षति कम हो जाए। निम्नलिखित में से किस कारण से Alternater में रोटेटिंग फील्ड प्रयोग होता है? केवल दो स्लिप रिंग की आवश्यकता होती है। केवल दो स्लिप रिंग की आवश्यकता होती है। आर्मेचर पर स्लाइडिंग युक्त नहीं होने के कारण स्पार्किंग नहीं होती है और मशीन की दक्षता बढ़ जाती है। आर्मेचर पर स्लाइडिंग युक्त नहीं होने के कारण स्पार्किंग नहीं होती है और मशीन की दक्षता बढ़ जाती है। स्टेटर में अधिक चालक स्थापित किए जा सकते हैं तथा आर्मेचर वाइंडिंग टूटने पर खतरा नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा उपाय हंटिंग या फेज स्विंगिंग दोष के निवारण के लिए होता है? रोटर पोल्स में डैम्पर वाइंडिंग स्थापित करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उपाय हंटिंग या फेज स्विंगिंग दोष के निवारण के लिए होता है? रोटर पोल्स में डैम्पर वाइंडिंग स्थापित करते हैं। क्या होगा अगर थ्री फेज Alternater का फेज क्रम बिगड़ जाए? क्या होगा अगर थ्री फेज Alternater का फेज क्रम बिगड़ जाए? फिर आपस में शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। फेज आपस में शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। किस सूत्र द्वारा पिच गुणांक मापा जाता है? प्रति कॉइल प्रेरित वोल्टेज का सदिशीय योग बटे प्रति कॉइल प्रेरित वोल्टेज का बीजगणितीय योग।
किस सूत्र द्वारा विस्तार गुणांक मापा जाता है? विद्युत वाहक बल का सदिशीय योग बटे एक ध्रुव के नीचे सभी कॉइलों में प्रेरित विद्युत वाहक बल का बीजगणितीय योग। किस तरह की वोल्टता Alternater के गतिशील रोटर को दिया जाता है? निम्न डीसी। किस तरह की वोल्टता Alternater को गतिशील रोटर को दिया जाता है? निम्न डीसी। क्या कारण है कि जल विद्युत Alternater की तुलना में टर्बो Alternater के रोटर का व्यास छोटा होता है, उच्च घूर्णन गति पर कार्य करता है? क्या कारण है कि जल विद्युत Alternater की तुलना में टर्बो Alternater के रोटर का व्यास छोटा होता है, उच्च घूर्णन गति पर कार्य करता है? नेक्स्ट है, निम्नलिखित किन तथ्यों पर Alternater का पावर फैक्टर निर्भर करता है? आउटपुट में संयोजित लोड। निम्नलिखित में से किस तथ्यों पर Alternater का पावर फैक्टर निर्भर करता है? आउटपुट में संयोजित लोड। Alternater में आर्मेचर प्रतिक्रिया का प्रभाव मूलतः टर्मिनल वोल्टेज पर होता है। Alternater में आर्मेचर प्रतिक्रिया रिएक्शन का प्रभाव मूलतः टर्मिनल वोल्टेज पर होता है। Alternater किस पावर फैक्टर पर कार्य करे कि उसे अत्यधिक उत्तेजित कहा जाता है? आगे बढ़ते हुए पावर फैक्टर पर लीडिंग। Alternater किस पावर फैक्टर पर कार्य करे कि उसे अत्यधिक उत्तेजित कहा जाता है? आगे बढ़ते हुए पावर फैक्टर पर लीडिंग। इनमें से किस Alternater द्वारा जनित विद्युत वाहक बल निर्भर करता है? कॉइल स्पान गुणांक, प्रति पोल फ्लक्स, विस्तार गुणांक। इनमें से किस Alternater द्वारा जनित विद्युत वाहक बल निर्भर करता है? कॉइल स्पान गुणांक, प्रति पोल फ्लक्स, विस्तार गुणांक। इसमें कौन Alternater में होने वाला क्षति है? ताम्र क्षति, यांत्रिक क्षति, लौह क्षति। इनमें से कौन Alternater में होने वाला क्षति है? ताम्र क्षति, यांत्रिक क्षति, लौह क्षति। किस शर्त पर शर्त पर दो अल्टरनेटर्स का समन्वय निर्भर करता है? दोनों अल्टरनेटर्स का फ़ेज़ क्रम एक ही होना चाहिए। दोनों अल्टरनेटर्स का टर्मिनल वोल्टेज समान होना चाहिए। दोनों अल्टरनेटर्स की फ्रीक्वेंसी समान होनी चाहिए। किस शर्त पर दो अल्टरनेटर्स का समन्वय निर्भर करता है? दोनों अल्टरनेटर्स का फ़ेज़ क्रम एक ही होना चाहिए। दोनों अल्टरनेटर्स का टर्मिनल वोल्टेज समान होना चाहिए। दोनों अल्टरनेटर्स की फ्रीक्वेंसी समान होनी चाहिए। किस विधि द्वारा अल्टरनेटर्स को तुल्यकालिक किया जाता है? सिंक्रोस्कोप विधि, डार्क एवं ब्राइट लैंप विधि, डार्क लैंप विधि। किस विधि द्वारा अल्टरनेटर्स को तुल्यकालिक किया जाता है? सिंक्रोस्कोप विधि, डार्क एवं ब्राइट लैंप विधि, डार्क लैंप विधि।
सिंक्रोस्कोप विधि में प्रयोग होता है टू फ़ेज़ मोटर। सिंक्रोस्कोप विधि में प्रयोग होता है टू फ़ेज़ मोटर। सिंक्रोस्कोप विधि में प्रयुक्त मोटर है। यंत्र का संकेत रोटर से जुड़ा होता है। रोटर को इनकमिंग मशीन के उन्हीं फ़ेज़ आर वाई से संयोजित करते हैं। स्टेटर वाइंडिंग को मुख्य बस बार के दो फ़ेज़ से जोड़े हैं। यंत्र का संकेत रोटर से जुड़ा होता है। रोटर को इनकमिंग मशीन की उन्हीं फ़ेज़ आर वाई से संयोजित करते हैं। स्टेटर वाइंडिंग को मुख्य बस बार के दो फ़ेज़ से जोड़ते हैं। नेक्स्ट है, संकेतक का पाठ्यांक क्या होगा जब सिंक्रोस्कोप विधि में अल्टरनेटर्स तुल्यकालिक हो जाए? शून्य पर स्थिर हो जाता है। संकेतक का पाठ्यांक क्या होगा जब सिंक्रोस्कोप विधि में अल्टरनेटर्स तुल्यकालिक हो जाए? शून्य पर स्थिर हो जाता है। क्या करेंगे जिससे कि दो तुल्यकालिक अल्टरनेटर्स में एक का लोड दूसरे पर शिफ्ट कर जाए? इनकमिंग मशीन को प्राइम मूवर की फ्यूल सप्लाई बढ़ाई जाती है। इनकमिंग मशीन को प्राइम मूवर की फ्यूल सप्लाई बढ़ाई जाती है। टर्मिनल वोल्टेज क्या होगा जब Alternater का लोड हटा दिया जाए? बढ़ेगी। टर्मिनल वोल्टेज क्या होगा जब Alternater का लोड हटा दिया जाए? बढ़ेगी। निम्न में से किस शर्त पर दो Alternater समांतर में प्रचलित होंगे? फ़ेज़ अनुक्रम समान होनी चाहिए, आवृत्ति समान होनी चाहिए, वोल्टेज समान होनी चाहिए। किस कारण से अल्टरनेटर्स समांतर में चलाए जाते हैं? जब आवश्यकता हो अतिरिक्त इकाई लगाना आसान होता है। यह सप्लाई की स्थिरता बनाए रखते हैं। यह मरम्मत करने के लिए सुविधाजनक व मितव्ययी है। किस कारण से अल्टरनेटर्स समांतर में चलाए जाते हैं? जब आवश्यकता हो अतिरिक्त इकाई लगाना आसान होता है। यह सप्लाई की स्थिरता बनाए रखते हैं। यह मरम्मत करने के लिए सुविधाजनक व मितव्ययी है। समांतर में चल रहे दो अल्टरनेटर्स में से एक को हटाना हो तो एक Alternater का लोड दूसरे Alternater पर तब्दील करने के बाद ही दूसरा Alternater डिस्कनेक्ट करना चाहिए। समांतर में चल रहे दो अल्टरनेटर्स में से एक को हटाना हो तो एक Alternater का लोड दूसरे Alternater पर तब्दील करने के बाद ही दूसरा Alternater डिस्कनेक्ट करना चाहिए। जब दो Alternater समांतर में चल रहे हो तो यदि एक Alternater का प्राइम मूवर डिस्कनेक्ट कर दिया जाए तो Alternater सिंक्रोनस मोटर की तरह चलेगा। जब दो Alternater समांतर में चल रहा हो तो यदि एक Alternater का प्राइम मूवर डिस्कनेक्ट कर दिया जाए तो Alternater सिंक्रोनस मोटर की तरह चलेगा। अल्टरनेटरों में फ़ील्ड वाइंडिंग कहाँ प्रयोग की जाती है? रोटर में। अल्टरनेटरों में फ़ील्ड वाइंडिंग कहाँ प्रयोग की जाती है? रोटरों में। किस प्रकार का रोटर अधिक शोर पैदा करता है?
सेलिएंट पोल रोटर। किस प्रकार का रोटर अधिक शोर पैदा करता है? Salient pole rotor. Next है, थ्री फ़ेज़ Alternater की वाइंडिंग एक दूसरे से कितने कोण पर होती है? 120। Three phase winding, three phase alternator की वाइंडिंग एक दूसरे के कितने कोण पर होती है? 120 डिग्री। थ्री फ़ेज़ वाइंडिंग के एक सिरे को जोड़कर कैसा कनेक्शन बनाया जा सकता है? स्टार या डेल्टा। थ्री वाइंडिंग के एक सिरे को जोड़कर कैसा कनेक्शन बनाया जा सकता है? स्टार या डेल्टा। पिच फैक्टर का मात्रक क्या होता है? कोई मात्रक नहीं होता है। पिच फैक्टर का मात्रक क्या होता है? कोई मात्रक नहीं होता है। वह गुणक जिससे उत्पन्न विद्युत वाहक बल को गुणा करके सही विद्युत वाहक बल ज्ञात किया जा सकता है, उसे डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर कहलाता है। वह गुणक जिससे उत्पन्न विद्युत वाहक बल को गुणा करके सही विद्युत वाहक बल ज्ञात किया जा सके, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर कहलाता है। डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर का मान सदैव इकाई से कम होता है। डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर का मान सदैव इकाई से कम होता है। अल्टरनेटर्स के तुल्य तुल्यकालीकरण में अल्टरनेटर्स को किस क्रम में जोड़ते हैं? समांतर क्रम में। अल्टरनेटर्स के तुल्यकालीकरण में अल्टरनेटर्स को किस क्रम में जोड़ते हैं? समांतर क्रम में। अल्टरनेटर्स के तुल्यकालीकरण की डार्क तथा ब्राइट लैंप विधि में कौन सी अवस्था तुल्यकालिकता को दर्शाती है? दो लैंप जलेगा, एक बुझा रहेगा। अल्टरनेटर्स की तुल्यकालीकरण की डार्क तथा ब्राइट लैंप विधि में कौन सी अवस्था तुल्यकालिकता को दर्शाती है? दो लैंप जलेगा, एक बुझा रहेगा। किसी Alternater में पूर्ण लोड अवस्था से शून्य लोड तक होने वाले परिवर्तन कहलाता है वोल्टता नियमन। किसी Alternater में पूर्ण लोड अवस्था से शून्य लोड तक होने वाला परिवर्तन कहलाता है वोल्टता नियमन। Alternater ब्रुश निम्नलिखित पर आरोहित रहता है स्लिप रिंग। Alternater ब्रुश निम्नलिखित पर आरोहित रहता है स्लिप रिंग। Alternater में चुंबकीय क्षेत्र निम्नलिखित में बनता है रोटर। Alternater में चुंबकीय क्षेत्र निम्नलिखित में बनता है रोटर। किसी Alternater की ईएमएफ बढ़ानी हो तो फ़ील्ड को रेगुलेट करके फ्लक्स को बढ़ाते हैं। किसी Alternater की ईएमएफ बढ़ानी हो तो फ़ील्ड के रेगुलेट करके फ्लक्स को बढ़ाते हैं। नेक्स्ट है, बेलनाकार ध्रुव प्रारूपी रोटर का उपयोग कितनी गति के प्रत्यावर्तक के लिए किया जाता है? 1500 से 3000 घूर्णन प्रति मिनट। प्रत्यावर्तक में अस्थिर हानि का पता किस प्रकार लगाया जाता है? आर्मेचर हानि प्लस सीरीज़ फ़ील्ड हानि। प्रत्यावर्तक में अस्थिर हानि का पता किस प्रकार लगाया जाता है? आर्मेचर हानि प्लस सीरीज़ फ़ील्ड हानि।
बड़े प्रत्यावर्तकों में शीतलन के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? वायु वाहिनियाँ। बड़े परिवर्तकों में शीतलन के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? वायु वाहिनियाँ। घूर्णन प्रत्यावर्तक आर्मेचर में एसी कहाँ से मिलता है? स्लिप रिंग से। घूर्णन प्रत्यावर्तक आर्मेचर में एसी कहाँ से मिलता है? स्लिप रिंग से। प्रत्यावर्तक का प्रचालन सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके समान होता है? डीसी जनित्र। प्रत्यावर्तक का प्रचालन सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके समान होता है? डीसी जनित्र। बड़े टर्बो जनित्र साधारणतः किस प्रकार की टरबाइन से संचालित होती है? भाप की टरबाइन। बड़े टर्बो जनित्र साधारणतः किस प्रकार की टरबाइन से संचालित होता है? भाप की टरबाइन। प्रत्यावर्तक का शक्ति गुणांक किस प्रचलन पर निर्भर करता है? लोड। प्रत्यावर्तक का शक्ति गुणांक किस प्रचलन पर निर्भर करता है? लोड। Alternater के घूर्णक में होता है दो स्लिप रिंग। Alternater के घूर्णक में होता है दो स्लिप रिंग। तुल्यकालिक जनित्र स्रोत है रिएक्टिव पावर का। तुल्यकालिक जनित्र स्रोत है रिएक्टिव पावर का। एक डायनामो विद्युत उत्पादन का एक स्रोत माना जाता है, यह वास्तव में स्रोत है विद्युत प्रेरक बल का। एक डायनामो विद्युत उत्पादन का एक स्रोत माना जाता है, यह वास्तव में स्रोत है विद्युत प्रेरक बल का। नेक्स्ट है, तीव्र गति प्रत्यावर्तियों में आमतौर पर होता है बेलनाकार रोटर। तीव्र गति प्रत्यावर्तियों में आमतौर पर होता है बेलनाकार रोटर। शीतलन की क्रिया में सबसे कम घर्षण हानि उत्पन्न करने वाला शीतलक है हाइड्रोजन। शीतलन की क्रिया में सबसे कम घर्षण हानि उत्पन्न करने वाला शीतलक है हाइड्रोजन। उत्पादन केंद्रों द्वारा Alternater की स्पीड को नियंत्रित किया जाता है गवर्नर द्वारा। उत्पादन केंद्रों द्वारा Alternater की स्पीड को नियंत्रित किया जाता है गवर्नर द्वारा। हाइड्रोजन कूलिंग का उपयोग किया जाता है, हाइड्रोजन कूलिंग का उपयोग किया जाता है बड़े अल्टरनेटरों को। प्रत्यावर्तक Alternater उस समय अधिकतम शक्ति प्रदान करता है जब भार कोण 90 डिग्री होता है। प्रत्यावर्तक Alternater उस समय अधिकतम शक्ति प्रदान करता है जब भार कोण 90 डिग्री होता है। निम्नलिखित में से किस वजह से तुल्यकालन की ब्राइट लैंप विधि को डार्क लैंप विधि पर वरीयता दी जाती है? तीक्ष्ण तथा एकदम सटीक तुल्यकालन। निम्नलिखित में से किस वजह से तुल्यकालन की ब्राइट लैंप विधि को डार्क लैंप विधि पर वरीयता दी जाती है? तीक्ष्ण तथा एकदम सटीक तुल्यकालन। नेक्स्ट है, डीजल जनरेटर को ओवर स्पीड से सुरक्षा किसके द्वारा की जाती है? गवर्नर। डीजल जनरेटर को ओवर स्पीड से सुरक्षा किसके द्वारा की जाती है? गवर्नर।
जनरेटर के इंस्टॉलेशन के दौरान यह सावधानीपूर्वक सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि जनरेटर के टर्मिनल और सभी नियंत्रण वायरिंग सही हो ताकि फ़ेज़ अनुक्रम का क्रम प्रणाली के साथ मेल खाता हो। जनरेटर के इंस्टॉलेशन के दौरान यह सावधानीपूर्वक सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि जनरेटर के टर्मिनल और सभी नियंत्रण वायरिंग सही हो ताकि फ़ेज़ अनुक्रम का क्रम प्रणाली के साथ मेल खाता हो। नेक्स्ट है, किसी Alternater द्वारा उत्पन्न आउटपुट वोल्टेज व वेव फॉर्म होता है सिनुसाइडल वेव। किसी Alternater द्वारा उत्पन्न आउटपुट वोल्टेज का वेव फॉर्म होता है सिनुसाइडल वेव। छह ध्रुव वाले एक धीमी गति वाला Alternater सामान्यतः जाना जाता है जल चक्रीय जनित्र। एक धीमी गति वाला Alternater सामान्यतः जाना जाता है जल चक्रीय जनित्र। शुद्ध धारिता भार पर Alternater में आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव होगा मैग्नेटाइजिंग। शुद्ध धारिता भार पर Alternater में आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव होगा मैग्नेटाइजिंग। Alternater के घूर्णक में होता है दो स्लिप रिंग्स। Alternater के घूर्णक में होता है दो स्लिप रिंग्स। चार ध्रुव वाले Alternater जो कि 1500 आरपीएम पर चल रहा है, उसकी आवृत्ति क्या होगी? 50 हर्ट्ज। स्लिप रिंग एवं ब्रश Alternater में किसे जोड़ने के लिए प्रयुक्त होता है? बाहरी सर्किट को क्षेत्र वाइंडिंग से। स्लिप रिंग एवं ब्रश Alternater में किसे जोड़ने के लिए प्रयुक्त होता है? बाहरी सर्किट को क्षेत्र वाइंडिंग से। तुल्यकालिक जनित स्रोत है रियल पावर का। तुल्यकालिक जनित स्रोत है रियल पावर का। एक जनरेटर पर त्रिकला टर्मिनल दोष के दौरान स्थिर दोष निम्न द्वारा सीमित है। जनरेटर का तुल्यकालिक प्रतिघात। एक जनरेटर द्वारा त्रिकला टर्मिनल दोष के दौरान स्थिर अवस्था दोष निम्नलिखित द्वारा सीमित है। जनरेटर का तुल्यकालिक प्रतिघात।